नमस्कार दोस्तों, ये देखिए आज हम thali बना के तैयार करेंगे जिसमें हमने काफ़ी सारी चीज़ें बनाई हैं। दो सब्जी है, खीर है, रायता है, पूड़ी है। तो उसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको आलू को बॉईल करके रख देना है, क्योंकि आलू हम सबसे पहले रख देंगे गैस पर। उसके बाद तुरंत हमें खीर के लिए दूध चढ़ा देना है ताकि वो बॉईल हो जाए, क्योंकि कम समय है हमारे पास, तो हम कम समय में जल्दी से खाना बना के तैयार करेंगे। तो उसके लिए मैंने कद्दू कट कर लिया है और हम मैं तुरंत एक सब्ज़ी छौंक दूंगी कद्दू की, क्योंकि कद्दू की जो सब्ज़ी होती है वो बहुत जल्दी बन जाती है। एकदम से उसमें पानी डालो आप, उसके बाद वो खौल के और बहुत जल्दी झह जाता है सारा का सारा कद्दू। इसमें मैंने कढ़ाई में तेल डाल दिया, उसके बाद मैं मेथी दाने से कद्दू छौंकूंगी, जिसमें जीरा और हींग मिक्स करूँगी मैं। अगर आप मेथी दाने से कद्दू छौंकते हैं तो उसका टेस्ट डबल हो जाता है। तो एक बार इस तरह से छौंक के ज़रूर देखिए कद्दू को। ये देखिए आप, मैंने इसका तड़का लगाया है। अब इसमें मैं मसाले डाल दूँगी, हरी मिर्च डालूँगी थोड़ी सी, क्योंकि बिना प्याज का हम खाना बना रहे हैं तो बिना प्याज के खाने में हमें सिर्फ मसाले और हींग जीरे से ही बढ़िया वाला छौंक देना है सब्जी में। तो मैंने साबुत धनिया डाला है, थोड़ा सा थोड़ा सा धनिया डाला है मैंने इसमें, और मैंने इसके बाद लाल मिर्च डाली है, हल्दी डाली है। तो यही मसालों से हमारा कद्दू बहुत अच्छे बनकर तैयार होगा, क्योंकि हम जब पूजा पाठ के लिए खाना बनाते हैं तो बिना प्याज और लहसुन का खाना बनाते हैं। तो हमारी जो आज की दोनों सब्जियां होंगी वो बिना प्याज और लहसुन की होंगी। ये देखिए, उसके बाद मैंने कद्दू को कढ़ाई में डाल दिया है और इसको अच्छी तरह से चलाते हुए आपको अच्छी तरह भूनना है इसको, सारे मसाले, ताकि इसमें मिक्स हो जाएं, क्योंकि कद्दू की सब्ज़ी एक ऐसी होती है पूड़ियों के साथ बहुत टेस्टी लगती है। और उसके बाद मैं इसमें नमक डाल दूँगी। ये देखिए आप, नमक आप हमेशा अपने स्वाद अनुसार डालें, चाहे कितनी भी सब्जी हो, जितना आप नमक जिस हिसाब से खाते हैं उस हिसाब से आप नमक डाल सकते हैं सब्जी में। उसके बाद मैं इसको अच्छी तरह भूनने के बाद मैं इसमें थोड़ा सा पानी डालूंगी, क्योंकि पानी डालने से क्या होता है, कद्दू थोड़ा जल्दी मैश हो जाता है। और इसको मैं ढक के रख दूंगी। इधर हमारी खीर जो बन रही है उसको आप अच्छी तरह बार बार चलाते रहिए पूरे खाने के बीच में। और मैंने जो चावल सबसे पहले जब मैंने आलू बॉईल करने रखे थे तभी मैंने खीर के लिए चावल भिगोने रख दिए थे। तो चावल भिगोने से क्या होता है कि वो चावल जल्दी फूल जाते हैं और खीर हमारी जल्दी पक जाती है। तो इस तरह से अब मैंने चावल इसमें डाल दिए हैं सारे। तो आपकी दो चीज़ एक साथ बन के तैयार होंगी। आप देखिए किस तरह से। अब हमें क्या करना है, आटा तैयार करना है। तो जो मैं आज पूड़ियाँ बनाऊंगी वो मसाले वाली पूड़ियाँ बनाऊंगी, जैसे दाल का जो मसाला मिलता है बना बनाया मार्केट में, क्योंकि हमें जल्दी खाना बनाना है तो मैं उस तरह से इसमें आप देखिए मसाले को पानी से भिगो लूँगी मैं, और अच्छी तरह उसमें पानी मिला के मिक्स करके, और ये हमें क्या करना है, आटे में मिक्स करना है। इसकी जो मसाले की पूड़ियाँ होती हैं, हलवाई बनाते हैं इस मसाले की पूड़ियाँ, बहुत टेस्टी पूड़ियाँ मिलती हैं। और ये आराम से किसी भी पंसारी की शॉप पे आपको मिल जाएगा। दाल का मसाला आप बोलिए, बहुत आसानी से मिल जाता है। और ये सारा का सारा मैं इसमें मिक्स कर लूँगी। थोड़ा सा आटे में मैंने नमक मिलाया है और इस आटे को आपको अच्छी तरह पहले आप दाल का मसाला अच्छी तरह पूरे आटे में मिला लीजिए। एक चम्मच मैंने इसमें तेल डाला है ताकि उससे जो पूड़ियाँ हैं वो बहुत ज़्यादा कुरकुरी बनती हैं। तो एक चम्मच मैंने सरसों का तेल डाला है इसमें। मैं पूरा खाना सरसों के तेल में ही बनाऊंगी और इसको अच्छी तरह आटे में मिक्स करके आपको पूड़ियों वाला आटा गूंदना है। तो पूड़ी पूड़ी बनानी है हमें तो पूड़ियों की तरह आटा गूंदना है थोड़ा सा सख्त। तो पूड़ी का आटा गूंद के हमारा तैयार हो गया है। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा आटा गूंद के तैयार हो चुका है। तो इसको भी हम एक तरफ रख देंगे, क्योंकि जब हमें पूड़ियाँ बनानी है उससे थोड़ी देर कम से कम पंद्रह मिनट पहले आप आटा गूंद के रख दें। उसके बाद हम एक और सब्ज़ी तैयार करेंगे जो कि आलू टमाटर की सब्ज़ी है। और बिल्कुल हलवाई स्टाइल में हम आलू टमाटर की सब्ज़ी बनाएंगे। जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में आपको दिखाया था कि आलू मैंने बॉईल कर लिए हैं। उसके बाद मैंने जो प्यूरी बनाई है वो टमाटर, अदरक और मिर्च, एक हरी मिर्च ली है मैंने, तीन टमाटर लिए थे और थोड़ा सा टुकड़ा मैंने अदरक का लिया था। तो हमारी प्यूरी बन के तैयार हो गई है। बिना प्याज लहसुन के आलू टमाटर बहुत टेस्टी होते हैं, सिर्फ आपको हींग जीरे से छौंकने हैं। और इधर देखिए इतने मैंने आटा गूंदा था और मैंने प्यूरी बनाई थी, इतना मेरा कद्दू गल के तैयार हो चुका है। तो अब आपको क्या करना है, इसको अच्छी तरह मैश करना है। मैश करने के बाद ये देखिए पूरा का पूरा मैश हो जाएगा। उसके बाद मैंने एक चम्मच चीनी डाली है इसमें। आप चाहें तो गुड़ भी डाल सकते हैं, उसका टेस्ट और ज़्यादा होता है। मेरे पास गुड़ नहीं था तो मैंने चीनी डाली थी। उसके बाद मैंने डाला था अमचूर पाउडर। इससे क्या होता है, आप इमली भी डाल सकते हैं। और ये देखिए आप, खट्टा मीठा कद्दू बनके तैयार होगा, बहुत स्वादिष्ट बनेगा। और जैसे कि मैंने शुरू में आपको दिखाया था कि मैंने चावल भिगोए थे, तभी मैंने ये ड्राई फ्रूट्स भिगो दिए थे खीर के लिए। तो मैंने छोटा-छोटा चॉप करके इसको और मैंने ये खीर में डाल दिए हैं, ताकि भिगोने से क्या होता है कि वो चीज़ें जल्दी पक जाती हैं। तो आप जब भी खाना बनाएं तो जैसे चावल हैं, दाल हैं, ड्राई फ्रूट्स हैं, अगर हम उनको पानी में भिगो देंगे तो वो ज़्यादा टाइम नहीं लेती हैं पकने में। अब इसके बाद हम तीसरी चीज़ तैयार करेंगे जो कि हमारे आलू टमाटर की सब्ज़ी है। सबसे पहले मैंने एक कढ़ाई ली है, उसमें मैंने तेल, सरसों के तेल में हींग जीरा डाला है सिर्फ। और हींग जीरा डालने के बाद मैं मसाले भूनूंगी, जिस जो कि सबसे पहले लाल मिर्च है, फिर हल्दी है और फिर पिसा हुआ धनिया, जो कि आप इन तीन ही चीज़ों से बहुत ज़्यादा टेस्टी सब्ज़ी बनती है। ये देखिए मैंने प्यूरी डाल दी है, इसको आप अच्छी तरह चलाइए। अब उसके जैसे ही मसाला आपने डाला, मसाला आपका भुन चुका है, उसके बाद आप प्यूरी डाल दें टमाटर की और बीच-बीच में अपनी खीर ज़रूर चलाते रहें ताकि खीर लग ना जाए, क्योंकि दूध है अगर वो ज़्यादा देर तक पकता रहेगा तो वो लग भी सकता है, तो उसको बीच-बीच में चलाते रहें। यहाँ हमारे टमाटर की प्यूरी बन के तैयार हो गई है और मसाला अच्छी तरह भुन चुका है। उसके बाद मैं नमक डालूंगी इसमें ताकि टमाटर जल्दी गल जाए, क्योंकि हमें बहुत जल्दी खाना बनाना है तो हमें टमाटर वगैरह सब्जी बहुत जल्दी तैयार करनी होगी। ये देखिए फ्रेंड्स, अब हमारे टमाटर भी की जो प्यूरी है वो बनके तैयार हो रही है। इस स्टेज पे मैं अपनी खीर में चीनी डालूंगी। चीनी आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। मैंने जैसे एक डेढ़ किलो दूध लिया है, एक डेढ़ किलो दूध लिया था मैंने, उसमें मैंने एक कटोरी चीनी डाली है छोटी वाली। तो आप उसके बाद मैंने नारियल का बुरादा डाला है और छोटा सा मैंने बहुत एक चुटकी मैंने इलायची पाउडर डाला है, जो कि बहुत अच्छा टेस्ट देता है खीर में। तो यही सारी चीज़ें हैं और सारा सामान डल के खीर में तैयार हो चुका है। अब बस खीर पकने का समय है खीर को।
तो यही कोई, ये हमारी जो खीर है अब ये बनके तैयार हो जाएगी, क्योंकि अब बहुत कम समय बचा है खीर को बनने में, तो ये हमारी खीर बनके तैयार हो जाएगी। और इधर हम देख लेंगे, जो कि मैं रिकॉर्ड नहीं कर पाई थी, मैं इसमें आलू डाल चुकी हूँ। इस स्टेज पे मैंने थोड़ा सा हरा धनिया डाला है इसमें और थोड़ी सी मैं डालूँगी कस्तूरी मेथी। इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है सब्जी में, तो ये आप ज़रूर डालिए अपने आलू टमाटर की सब्जी में। हरा धनिया और कस्तूरी मेथी का स्वाद एकदम सब्जी को बढ़ा देता है, जो स्वाद है वो बहुत अच्छा आता है। और ये देखिए हमारी खीर काफ़ी गाढ़ी हो चुकी है, तो हमारी खीर भी बन के तैयार है। हमारा कद्दू की सब्ज़ी बन चुकी है, आलू टमाटर बन चुकी है, हमारी खीर बन चुकी है। अब इस स्टेज पे हमको सबसे एंड में अपनी पूड़ियाँ उतारनी है, जो कि तेल को मैंने पहले ही गर्म करने रख दिया था गैस पर, और अब मैं पूड़ियाँ उतारूंगी। तो हमारा इस तरह से अगर हम खाना बनाते हैं कि एक चीज़ के बाद एक चीज़ बनाते हैं, हम जल्दी जल्दी करते हैं, थोड़ा सा टाइम को मैनेज करते हैं, तो हमारा खाना बहुत जल्दी बन के तैयार हो जाता है। और काफ़ी सारी चीज़ें भी बन गई हैं। आप देखिए जिस तरह से एक थाली में होनी चाहिए ये चीज़ें। तो पूड़ियाँ देखिए फूली फूली कितनी खूबसूरत लग रही हैं। और ये है खीर, उसके बाद कद्दू की सब्ज़ी जो कि हमने बना के तैयार की थी और बहुत अच्छी कद्दू की सब्ज़ी बनी है। और उसके बाद आलू टमाटर की सब्ज़ी। तो आप कोशिश कीजिए कद्दू की सब्ज़ी जो है अगर आप लोहे की कढ़ाई में बनाते हैं तो वो बहुत स्वाद बनती है। उसके बाद मैंने बनाया है बूंदी वाला रायता और पूड़ियों के साथ ये सारी चीज़ें बहुत अच्छी लगती हैं। उसके बाद हमारी गर्मा गर्म पूड़ियाँ आएंगी प्लेट में। ये देखिए आप फूली फूली पूड़ियाँ हैं गर्मा गर्म। तो फ्रेंड्स बताइए कि आपको थाली कैसी लगी और कितने समय में बनी है ये, आप ज़रूर कमेंट करके बताइए अगर आप बनाएंगे तो। चलिए फ्रेंड्स, बाय फ्रेंड्स।